हेलो मैं चनलन कुमार और इस वीडियों में बताएंगे इसरसाइज 143 यह वहाइस चेप्टर का जो है वह पहला टॉपिक है और यह सिंपल परजेंट टेंट से रिलेटेड़ सेंटेंज सिंपल परजेंट टेंज पुले हैं यह परजेंट इंडिफिनिट टेंज तो उसी से और यह टॉपिक है भुआज का पहला 143 नमबर इसका फर्मूला है सब्जेक प्लस आम इस आर प्लस भी थिरी प्लस अब्जेक्ट अगर सिंपल पर जेंट टेंज में यह वह वास वास से रिलेटेड़ बनेगा तो यह बनेगा कि सब्जेक्ट प्लस आमिज आर प्लस बहु को पढ़ाया जाता है तो जो हम लोगं पढ़ाते हैं तो गो साटिक्ट सब्सित में प्रेक मुझे प्यार किया जाता है ई मुझेAwक्या रहें गार भर्व का तिसरा रोप लॉब जाएगा तो उसके बाद हो जाएगा फिर पांच नमबर में कि वह पीटता है तो ही बेट जाएगा लेकिन उसे पीटा जाता है थी बीटेन हो जाएगा अब सब्सक्वेक्ट में उसके या उसका या उसकी कोई भी रूप रहे तो अबजक्ट में ही या और काई परेंगे लेकिन अगर उसके अलगा राएगा अबजेक्ट में रहेगा तो सही, रूप होता है तो उसे पीटा जाता है तो ही इज बीटेन हो जाएगा नेगे साथ नमरे में लोग पेर काटते हैं वें लोग फिर कारते है तो दे काट दा कट का तीनो रूप कट ही हो था नेक्स यह उंग्रेजी पढ़ा जाती है इंग्लिश इज टॉटिछ का हो जाएगा टॉटट नेक्स यह लरके पढ़ाये जाते हैं दबवाइज आर टॉट नेक्ट धान उपजा जाता था पैडी इज ग्रोन और नेक्ट फिर है विखारे खिलाए जाते हैं तो बेगर इज फेड का तिसरा रूप फेड हो जाता है तो बेगर इज फेड इसमें जो था नेक्स्ट वीडियो जो होगा इसका तेरा नंबर जो हो अगले वीडियो में बताएंगे अगले वीडियो में बताएंगे